हेलो डियर स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से अपने चैनल Target Gurukul पर। लखनऊ विश्वविद्यालय बीए प्रवेश परीक्षा 2023 बहुत ही कम समय बचा है, उसके लिए civics का टॉपिक यानी नागरिक शास्त्र का हम लेकर आए हैं। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, अगर वीडियो अंत में अच्छी लगे तो लाइक कर दीजिएगा, अन्यथा अनलाइक कर दीजिएगा, ठीक है। हम जानेंगे कि आपका रिस्पॉन्स क्या रहा इस वीडियो पर। लेकिन बच्चों एक और रिक्वेस्ट है आपसे कि आप लोग कॉपी पेन लेकर जरूर बैठिएगा। इस वीडियो में हम बहुत ही डिटेल में चर्चा करने वाले हैं। हर एक क्वेश्चन का आपकी स्क्रीन पे आंसर भी दिख रहा होगा, क्वेश्चन भी दिख रहा होगा, लेकिन सिर्फ इसको देख करके हटना नहीं है, ठीक है। अगर आप एक सिंसियर स्टूडेंट हैं, हम आपको हर एक क्वेश्चन से तीन चार क्वेश्चन निकाल कर दिखाएंगे जो एंट्रेंस एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। हर एक क्वेश्चन बस आपको गाइड करेगा कि इस प्रकार का क्वेश्चन आएगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं। तो टॉपिक है civics का। पहला क्वेश्चन है आपका यहाँ पर, नाटो की स्थापना कब हुई, ठीक है। When was NATO established. तो इसके ऑप्शंस आपको दिए हुए हैं, आपको आंसर भी राइट दिख रहा होगा कि उन्नीस सौ उनचास में हुई। सिर्फ इतना पर के हमें नहीं हटना है, दरअसल हमें देखना है कि ये नाटो है क्या, ठीक है। पहले हमें ये तो पता होना चाहिए, और इससे और भी क्वेश्चंस आते हैं। तो पहली चीज़ आपको समझने की आवश्यकता है कि 1945 की बात है। 1945 में जो आपका सेकेंड वर्ल्ड वॉर है, सेकेंड वर्ल्ड वॉर समाप्त हो गया, ठीक है। यानी कि आपने सुना होगा प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध, तो दो द्वितीय विश्व युद्ध था वो 1945 में समाप्त हो गया। लेकिन इसकी समाप्ति पर एक और, अ, जो युद्ध था उसका उदय हो गया, यानी कि सेकेंड वर्ल्ड वॉर की तो समाप्ति हो गई, लेकिन एक और वार आ गया। उस वॉर को कहते हैं कोल्ड वॉर, ठीक है, कोल्ड वॉर। और कोल्ड वॉर को हिंदी में कहते हैं शीत युद्ध, ठीक है, शीत युद्ध। अब आप कहेंगे कि सर इस शीत युद्ध का नाटो से क्या संबंध है? बिल्कुल, इसका इसी से संबंध है। ध्यान से समझना। पहला पॉइंट क्लियर करो कि 1945 में जो द्वितीय विश्व युद्ध था उसकी समाप्ति हुई और उसी के परिणाम स्वरूप कोल्ड वॉर की यहाँ पर उदय हुआ, या फिर शीत युद्ध की जो परिस्थिति थी उसका उद्भव हुआ, ठीक है। अभी कोल्ड वॉर क्या है हम इसे समझते हैं। बच्चों कोल्ड वॉर का मतलब ऐसा होता है कि जहाँ पर आप बिना किसी हाथापाई के किसी भी लड़ाई को अंजाम देते हैं। आप लोगों ने न्यूज़ चैनल पे डिबेट देखी होंगी, वहाँ पर सिर्फ बातों के माध्यम से सिर्फ एक दूसरे का प्रचार करके नीचा दिखाने का प्रयास किया जाता है। वहाँ पर किसी प्रकार की कोई हाथापाई, कोई खून खराबा नहीं होता है, ठीक है। तो सिर्फ एक दूसरे को बातों के माध्यम से, मतलब अपनी बात आगे रखना, अपनी बात को आगे रख करके किसी को प्रचार करके नीचा दिखाने का, जैसे कि आप लोग आज इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम में देखते हैं भारतीय राजनीति के दौर में कि जैसे कि कोई भी पार्टी है, मान लो कांग्रेस है, बीजेपी है, तो ये एक दूसरे को कभी जाकर के मतलब हाथापाई नहीं करते हैं, लेकिन फिर भी लड़ाई एक, अ, आवाज़ के ऊपर होती, प्रचार के ऊपर होती, प्रचार करके एक दूसरे को नीचा दिखाने का प्रयास करती है। ऐसा युद्ध कोल्ड वॉर होता है। लेकिन कभी-कभी ऐसी स्थिति आ जाती है कि कोल्ड वॉर भी एक रियल वॉर में बदल जाता है, ठीक है। शीत का मतलब होता है ठंडा, कहते नहीं आप बहुत ही ठंडे दिमाग के हो, यानी कि आप ज़्यादा मतलब उत्तेजित इंसान नहीं हो कि हर जगह तोड़ फोड़ करने लगो, ठीक है। और गर्म दिमाग का मतलब होता है कि जहाँ पर हाथापाई की नौबत आ जाए वो चीज़ गर्म होती है, और जहाँ पर एकदम ठंडे दिमाग से सिर्फ बोलचाल के माध्यम से एकदम सिंसियर होकर के होती है लड़ाई, वो कोल्ड वॉर कहलाता है। लेकिन कोल्ड वॉर की भी ऐसी स्थिति कभी-कभी आ जाती है कि आपको ये रियल वॉर में देख तब्दील होते बहुत जल्दी दिख जाता है। हो सकता है कि कोल्ड वॉर में कभी-कभी गाली गलौज होने लगे, ठीक है, गाली गलौज किसी को पसंद ना आए तो हाथापाई की शुरुआत हो जाए, तो कोल्ड वॉर से ही यहाँ पर ड्रॉ होता है या निकलता है यहाँ पर रियल वॉर, ठीक है। लेकिन ये जो कोल्ड वॉर था ये कोल्ड वॉर तक ही सीमित रहा, हमें ये समझना है, और ये कभी भी रियल वॉर में तब्दील नहीं हुआ। अगर ये रियल वॉर में तब्दील हो जाता तो हम कहते हैं कि ये आज हम इसे कोल्ड वॉर ना पढ़ रहे होते, हम इसको तृतीय विश्व युद्ध पढ़ रहे होते। आपको पता है दो विश्व युद्ध हो चुके हैं, ठीक है, प्रथम विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध। लेकिन अगर आज कोल्ड वॉर जो शुरू हुआ था 1945 में, अगर ये रियल वॉर में हो जाता तो वो रियल वॉर आज का थर्ड यहाँ पर जो वर्ल्ड वॉर है वो होता है, यानी तृतीय विश्व युद्ध होता है, ठीक है। फिलहाल इतना क्लियर हुआ। अब हम आपको बताते हैं कि कोल्ड वॉर में दरअसल कौन-कौन से देश थे। ऐसे मतलब स्वाभाविक है जब कोल्ड वॉर होगा तो इसका मतलब कोई को, कोई देशों के बीच ही लड़ाई होगी, ठीक है। तो इसके लिए बच्चों दो देश जिम्मेदार थे, एक था आपका अमेरिका, ये वाला गुट जो है मान लो आपका अमेरिका हुआ इधर लाइन के, ठीक है, और इधर वाला जो आपका है वो था सोवियत रूस, ठीक है, या फिर सोवियत संघ कह लें इसको, ठीक है, सोवियत संघ, सोवियत संघ भी कह सकते हैं। और ये जो सोवियत संघ था इसको ही आज के समय में आप लोग रूस के नाम से जानते हैं, ठीक है। इसके पहला नाम था इसका सोवियत संघ। तो प्रश्न ऐसे भी आ सकता है कि रूस का पहला नाम क्या था, पहले नाम क्या हुआ करता था, तो रूस का पूर्ववर्ती नाम था यहाँ पर सोवियत संघ, लेकिन आज इसको रूस कहते हैं। इसका क्या, क्या कारण, ये भी चर्चा करेंगे। ये पहला ही क्वेश्चन अभी चल रहा है, देखो डिटेल में आपको चीजें तभी समझ में आएंगी, ठीक है। आखिर कोल्ड वॉर की स्थिति का कारण क्या था, कोई रीजन जरूर होगा। दरअसल क्या हुआ कि ये दोनों देश चाहते थे कि हमारा पूरे विश्व पर कब्जा हो, ठीक है, एक प्रकार से हमारा ही वर्चस्व हो। अमेरिका चाहता था जैसा हम कहें वैसा हो, पूरा विश्व उसी के हिसाब से काम करे, और सोवियत संघ भी यही चाहता था, यानी रूस भी यही चाहता था कि जैसा हम बोले पूरे विश्व उसी दिशा में आगे बढ़े, ठीक है, एक प्रकार से राजा होना चाहता था विश्व पर। ये दोनों के बीच लड़ाई हुआ कि पूरे विश्व के राजा हम हैं, ये कहने लगा पूरे विश्व के राजा हम हैं। तो इस मतभेद को, ठीक है, अब स्वाभाविक है कि कोई भी राजा होना चाहेगा तो एक दूसरे को नीचा दिखाने का प्रयास करेगा। अमेरिका इनकी कमियां गिनाते कभी पूरे विश्व के सामने, और सोवियत संघ कभी अमेरिका की कमियों को गिनाते, तो एक दूसरे का प्रचार करते, ठीक है, एक दूसरे को प्रचार के माध्यम से प्रोपोगंडास तैयार करके नीचा दिखाने का प्रयास करते विश्व के सामने, ठीक है। तो ऐसी कंडीशन क्या हुई, ये कोल्ड वॉर हुई। मैंने कहा ना हाथापाई नहीं हुई, लेकिन एक दूसरे को नीचा दिखाना ताकि हम विश्व पर कब्जा कर सकें, विश्व पर अपना वर्चस्व स्थापित कर सकें।
तो ये शीत युद्ध था, ठीक है। तो इन दो देशों के बीच हुआ, किसके बीच? क्वेश्चन क्लियर हुआ, अमेरिका के बीच, सोवियत संघ के बीच, ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो बच्चों इतना ही नहीं, एक स्थिति ऐसी भी आ गई थी कि यहाँ पर अब जो विश्व था वो तीन देशों में बढ़ गया था। तो यहाँ पर समझने की कोशिश करते हैं, मान लो कि पूरा एक विश्व है, ठीक है। अब ये विश्व तीन भागों में बढ़ गया था, मतलब कोल्ड वॉर के समय ये विश्व तीन भागों में बढ़ गया, ठीक है। अमेरिका, ये है आपका अमेरिका, और ये है आपका सोवियत संघ जिसको कि रूस भी कहते हैं, ठीक है। और ये है आपका बाकी बचा हुआ जो विश्व है वो, ठीक है, शेष विश्व आपकी ये हुई, ठीक है। मतलब पहला जो विश्व था वो केवल अमेरिका था। कितनी बड़ी बात देखिए, मतलब कोल्ड वॉर की स्थिति ऐसी आ गई कि अमेरिका को पहला विश्व कहा गया, ठीक है, और द्वितीय विश्व युद्ध, द्वितीय विश्व का नाम दिया गया यहाँ पर, अ, सोवियत संघ को। सोवियत संघ को यहाँ पर कहा गया द्वितीय विश्व है। और तीसरे विश्व में सारी कंट्रीज आ गई अमेरिका और रूस को छोड़ करके। अब एक चीज़ समझ सकते हो कि कितना बड़ा कोल्ड वॉर का था, मतलब दोनों अपना वर्चस्व दिखा रहे थे। तो इनके वर्चस्व का प्रभाव ये हुआ कि एक अकेले विश्व के रूप में पहला विश्व कहा जाने लगा, एक पहला वर्ल्ड अमेरिका को, दूसरा विश्व यानी सेकंड वर्ल्ड जो था वो था सोवियत संघ, और तीसरे वर्ल्ड में बाकी जितनी भी कंट्रीज थी वो आ रही थी। तो पहले तो विश्व तो एक ही था, लेकिन कोल्ड वॉर के समय तीन भागों में बट गया। अगर प्रश्न ऐसा है कि प्रथम विश्व का दर्जा किसे दिया जाता है, ठीक है, तो आप कहेंगे कि प्रथम विश्व का दर्जा यहाँ पर अमेरिका को दिया जाता है। द्वितीय विश्व युद्ध का दर्जा सॉरी युद्ध नहीं, द्वितीय विश्व यानी सेकंड वर्ल्ड का दर्जा किसे दिया जाता है, सोवियत संघ को दिया जाता है। और तृतीय विश्व युद्ध में आपकी बाकी की कंट्रीज आती हैं, ये ध्यान रखना है, ठीक है। तो ये कंडीशन आप कोल्ड वॉर की देख रहे थे। अब क्या हुआ बच्चों, अब स्वाभाविक है कि जब कोई भी देश, एक तरफ आपका ये अमेरिका है और दूसरी तरफ सोवियत संघ है, ये दोनों चाहते हैं कि हमारा वर्चस्व हो, तो अकेले तो वर्चस्व स्थापित करेंगे नहीं, इनका अन्य देशों का सहयोग भी आवश्यक है, आवश्यक है, ठीक है। तो क्या किया कि इन्होंने कई देशों से मिलकर के एक संगठन बनाया, ठीक है। अमेरिका ने क्या किया, जितने भी पश्चिमी देश हैं, ठीक है, ध्यान देना, जो पश्चिमी देश हैं जिनको कि आप लोग वेस्टर्न कंट्रीज कहते हैं, उनके साथ मिलकर के एक संगठन स्थापित किया, ठीक है, अमेरिका ने। और उनका एक कई देशों का जो पश्चिमी देश थे, वेस्टर्न कंट्रीज थी, उनको मिला करके अमेरिका उसका हेड हो गया, उनको मिला करके संगठन का नाम दिया गया नाटो, ठीक है, इन संगठन का दिया गया नाटो। नाटो का मतलब होता है नॉर्थ एटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन, जिसका मुखिया कौन था, अमेरिका, ठीक है। आज भी नाटो का मुखिया, यानी कि नाटो अगर जब आता है तो यानी कि वेस्टर्न कंट्रीज, जितनी भी पश्चिमी कंट्रीज हैं उनका, ठीक है, उनका संगठन है नाटो, और नाटो का मुखिया है अमेरिका, ठीक, इतनी क्लियर। अब स्वाभाविक है कि जब अमेरिका ने नाटो यहाँ पर बना लिया है तो जो सोवियत संघ है, जो आपका एस, जो एस एस आर है, मतलब सोवियत संघ है या रूस है, वो खाली कैसे बैठेगा भैया? जब लड़ाई हो रही है वर्चस्व की तो स्वाभाविक है कि ये भी कहेंगे भैया हम भी अपना एक संगठन बनाएंगे। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्या किया, जो ईस्टर्न कंट्रीज थी, इन्होंने वेस्टर्न कंट्रीज और इन्होंने ईस्टर्न कंट्रीज से मिल करके एक संगठन बनाया, उसको कहा गया वार्सा पैक्ट, उसको कहा गया वार्सा, ठीक है, वार्सा पैक्ट, ठीक है। तो अमेरिका उस संगठन, नाटो के संगठन का मतलब मुखिया हो गया और सोवियत संघ पूर्वी देशों के संगठन का, यानी कि वार्सा पैक्ट जो संगठन था पूर्वी देशों का, उसका मुखिया हो गया। इतनी बात क्लियर हुई, ठीक है। अब कहेंगे सर ये बनाने की क्या जरूरत थी? भैया अकेले दम पे विश्व पर कौन कब्जा करेगा, समर्थन भी तो चाहिए, ठीक है। आप कहीं पर भी जाते हो, अगर आप चुनाव होते हैं देश में तो आप अकेले दम पे चुनाव नहीं जीतते हो, उसके लिए समर्थन भी चाहिए, ठीक है। फिर वही होता है ना कि चलो ये उत्तर प्रदेश हमारा हुआ और मध्य प्रदेश तुम्हारा हुआ, ठीक उसी प्रकार संगठन बना लेते हैं, एक पार्टी बन जाती है, ठीक इसी प्रकार यहाँ पर भी हुआ। तो प्रश्न कई निकले यहाँ पर। पहला कि नाटो, और उसी नाटो की स्थापना, ठीक है, यानी कि अमेरिका का जो संगठन था, अमेरिका जिस संगठन का मुखिया था, जिस संगठन की स्थापना अमेरिका ने की थी, उसका नाम था नाटो। और नाटो पश्चिमी देशों का संगठन था, नाटो पश्चिमी देशों का संगठन था जिसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुई, ठीक है। यानी कि नाटो का संबंध अमेरिका से, ध्यान देना, नाटो का संबंध अमेरिका से और नाटो का संबंध पश्चिमी देशों से, और पश्चिमी देशों का मुखिया अमेरिका, अमेरिका का संबंध नाटो से, हर एक दूसरे की चीज़ इंटरलिंक है। और इसकी स्थापना कब हुई? ये एक संगठन है, तो इसकी स्थापना क्या हुई? इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हुई। इतना टॉपिक क्लियर हुआ, पहला क्वेश्चन क्लियर हुआ। आई होप अच्छे से यह हुआ होगा, हुआ होगा कि when was NATO establish, the right answer is 1949। NATO क्या है इसके बारे में अब कोई चर्चा होनी नहीं है। आई होप इतना क्लियर आपका हो गया होगा इन, अ, बाकी के जितने भी मिनट्स हुए हैं आपके इसमें, ठीक है। अब बात करते हैं कि सर आपने कहा दूसरा, अ, वार्सा पैक्ट, उसकी स्थापना कब हुई थी? हमने देख लिया कि नाटो जो कि अमेरिका का था वो तो आपकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास में हो गई, लेकिन वार्सा पैक्ट, ठीक है, तो उसने कहा कि भैया हम खाए खाली बैठे, हम भी तो अपना एक संगठन बनाएंगे। तो इन्होंने पूर्वी देशों का एक संगठन बनाया, सोवियत संघ ने, यानी रूस ने, रूस ने एक पूर्वी देशों का संगठन बनाया, ईस्टर्न कंट्रीज मिलाकर एक संगठन बनाया जिसको वार्सा कहा गया, और इसकी स्थापना 1955 में हुई। ये कहीं नहीं दिया होगा, इस क्वेश्चन में नहीं है, लेकिन स्वाभाविक है कि जब नाटो की बात हो तो वार्सा की भी बात हो जाए, क्योंकि ये इनके विरोधी थे, ठीक है। तो इन्होंने इनकी देखा देखी एक संगठन बनाया, वरना ये परास्त हो जाते। इन्होंने भी संगठन बनाया वार्सा पैक्ट, वार्सा पैक्ट की स्थापना आपकी 1955 में हुई। इतना क्लियर हुआ, यही मेन टॉपिक था जहां पर ज़्यादा आपका समय लगा। अब बढ़ते हैं आगे, ठीक है। आगे है कि अमेरिका द्वारा जापान के नागासाकी पर जिस परमाणु बम से आक्रमण किया गया था उसका गुप्त नाम क्या था। एक चीज़ आपको यहाँ पर और क्लियर कर दें, हमने कहा था बच्चों अभी शुरुआत में कि 1945 में यहाँ पर जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर था उसकी समाप्ति हो गई, अब वो नहीं हुआ, ठीक है। लेकिन जब कोई चीज़ शुरू होती है, जब कोई चीज़ समाप्त होती है, तो उसका कोई ना कोई रीज़न ज़रूर होता है कि क्या हुआ, ठीक है। ठीक इसी प्रकार अगर ये आ जाए कि जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर थी, कोल्ड वॉर की बात नहीं कर रहे, सेकेंड वर्ल्ड वॉर जो कि 1945 को हुआ, मतलब समाप्त हुआ था, वो उसके पीछे मतलब अंतिम लड़ाई क्या थी, अंतिम रीजन क्या था कि वो समाप्त हो गया, ठीक है। अब एक एग्जांपल देते हैं कि मान लो कि हम हैं और हमारा कोई दुश्मन है, ठीक है। अब स्वाभाविक है कि इन दोनों के विषय में, इन दोनों पर लड़ाई हो, हमारा और हमारे दोस्त के विषय में लड़ाई हो रही है, ठीक है। लेकिन बच्चों क्या होगा, एक सेकेंड, इसको थोड़ा सा और बताते हैं। मान लो ये हम हैं, ये हमारा दोस्त है, ठीक है, और 10 साल से हमारी दोनों के बीच लड़ाई हो रही है, ठीक है, हाथापाई लड़ाई भी हुई, सब कुछ हुई। लेकिन क्या हुआ कि अगर हमारा दोस्त या हम, मतलब हमारा अस्तित्व खत्म हो जाए, हम समाप्त हो जाएं, हम मर जाएं, तो स्वाभाविक है कि लड़ाई होगी नहीं। जब एक पक्ष खत्म हो गया, एक आपका पक्ष ही नहीं रहा, तो आप अकेले बचे, आप किससे लड़ाई करोगे? तो ऐसी कंडीशन हुई, ठीक है। तो एक पक्ष समाप्त हो गया, इसी कारणवश अमेरिका का जो, जो शीत युद्ध, जो सॉरी, जो सेकेंड वर्ल्ड वॉर था उसकी समाप्ति हो गई। अमेरिका द्वारा जापान के नागासाकी पर जिस परमाणु बम से आक्रमण किया गया उसका गुप्त नाम यहाँ पर क्या था, ठीक है। प्रश्न तो ये है, लेकिन अमेरिका ने जापान पर आक्रमण किया। अब जापान पर परमाणु बम का आक्रमण किया तो जिससे जापान पूरी तरह तहस नहस हो गया, जापान की समाप्ति हो गई। अब जब जापान की समाप्ति हो गई तो जापान की समाप्ति के साथ ही सेकेंड वर्ल्ड वॉर भी समाप्त हो गया, ठीक है। इतना क्लियर हुआ कि जापान जब नहीं रहा, जब दूसरा कोई विरोधी नहीं रहा, तो वो चीज़ समाप्त हो गई, ठीक। अब अकेले अगर दो देश बचे भी यहाँ पर तो वो कर क्या पाएंगे अकेले, ठीक है, जापान का साथ ही नहीं था। तो स्वाभाविक है कि एक पक्ष समाप्त हो गया क्योंकि इन्होंने परमाणु बम छोड़ दिया था। परमाणु बम जानते कितना खतरनाक होता है। लेकिन प्रश्न यहाँ पर यह है कि अमेरिका ने, अमेरिका ने जिस जापान पर आक्रमण किया था परमाणु बम से, उस परमाणु बम का गुप्त नाम क्या था, ठीक है। What was the secret name of the atomic bomb with America attack Nagasaki of Japan. देखो ध्यान देना है, अमेरिका ने दो आक्रमण किए थे, ठीक है। एक था हिरोशिमा पर, बच्चों नोट कर लेना, एक था हिरोशिमा पर, ठीक है। पहला आक्रमण इन्होंने हिरोशिमा पर किया था, ये कब किया था? 6 अगस्त 1945 को। नोट करते जाओ, 6 अगस्त 1945 को इन्होंने, अमेरिका ने जापान का एक शहर था हिरोशिमा, उस पर आक्रमण किया। नोट कर लो कि अमेरिका ने 6 अगस्त 1945 को, 43 नहीं है 55 है, अमेरिका ने जापान के एक शहर हिरोशिमा पर 6 अगस्त 1945 को प्रथम परमाणु आक्रमण किया, ठीक है। और अगर प्रश्न आए कि उस बम से, जिस बम से हिरोशिमा पर आक्रमण किया गया था, उस बम का क्या नाम था? उस बम का नाम था लिटिल बॉय, ठीक है। उस बम का गुप्त नाम था, हिडन नेम था लिटिल बॉय। लेकिन यहाँ पर दूसरे बम के बारे में पूछ रहा है, ठीक है। फिर क्या हुआ, ठीक तीन, तीन, तीन दिन बाद दूसरा लिखो, 9 अगस्त, दो आक्रमण किए थे 9 अगस्त 1945 को, यानी बच्चों ठीक तीन दिन बाद अमेरिका ने जापान के दूसरे शहर जिसका नाम था नागासाकी, नागासाकी, जिसका था नागासाकी, नागासाकी पर एक और आक्रमण किया, ठीक है, 9 अगस्त, यानी कि 6 अगस्त 1945 को हिरोशिमा पर जापान के शहर पर आक्रमण किया, ठीक 3 दिन बाद जापान के एक और शहर नागासाकी पर 9 अगस्त को आक्रमण किया, ठीक है। तो पहले बम से जो आक्रमण किया गया था हिरोशिमा पर, उसका नाम था लिटिल बॉय, लेकिन जो नागासाकी पर आक्रमण किया गया था उस, उस बम का नाम था फैटमैन, ठीक है। तो ये आप, आपको याद रखना है, ठीक है, कंफ्यूज नहीं होना है। नोट कर लो कि हिरोशिमा का संबंध यहाँ पर लिटिल बॉय से है, लिटिल बॉय से हिरोशिमा पर आक्रमण किया गया और फैटमैन से नागासाकी पर आक्रमण 9 अगस्त को किया गया, ठीक है। What was the secret name of the atomic bomb with the with which America attack Nagasaki of Japan, ठीक है, ये आपको यहाँ पर याद रखना है। अच्छा, एक चीज़ और क्लियर कर लेते हैं बच्चों, परेशान नहीं होना है कि सर ये फिर लाफिंग बुद्धा क्या है। बच्चों आपको बता दें कि भारत ने, भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण, पहला परमाणु परीक्षण यहाँ पर राजस्थान में किया था, ठीक है, राजस्थान में पोखरण में, ध्यान देना भारत ने, अब हम आपको बताते चलते लाफिंग बुद्धा है क्या, हालांकि र-, ये इस क्वेश्चन का, अ, रॉन्ग ऑप्शन है, लेकिन फिर भी क्लियर करते हैं कि भारत ने अपना पहला, भारत ने अपना पहला परमाणु परीक्षण, जो परमाणु, इस-, इसको हम अच्छे से लिख ही देते हैं, भारत ने प्रथम परमाणु परीक्षण, जो परीक्षण है वो कहाँ पर किया था, प्रथम परमाणु परीक्षण किया था, जगह का नाम लिख लो, अ, जगह का नाम है राजस्थान पोखरण में, राजस्थान का एक इलाका है पोखरण, ठीक है, वहाँ पर पहला अपना परमाणु परीक्षण भारत ने किया था राजस्थान के। लिखते नहीं बन रहा है फिर भी ब-, नोट कर लो, हम बोल रहे हैं भारत ने अपना पहला यानी प्रथम परमाणु परीक्षण राजस्थान के पोखरण जिले में किया था, ठीक है। और भारत ने परमाणु, जिस परमाणु बम का उपयोग किया था, जैसे हमने बोला अमेरिका ने जापान के ऊपर फैटमैन और लिटिल बॉय बम का उपयोग किया, उसी प्रकार भारत ने जिस परीक्षण के लिए बम का उपयोग किया था उसका भी नाम था, उसका नाम था लाफिंग बुद्धा। भारत के प्रथम परमाणु परीक्षण के जो, अ, पर, प्रथम परमाणु परीक्षण के लिए जो बम था जिसका उपयोग किया गया था, उस बम का क्या नाम था, उस बम का नाम था लाफिंग बुद्धा, ठीक है। ये चीज़ आपको क्लियर हुई, ये क्वेश्चन आपको क्लियर हुआ होगा, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन है कि प्रथम खाड़ी युद्ध कहा जाता है, the first gulf war is called. दरअसल ये क्या है प्रथम खाड़ी युद्ध, हम आपको बता दें कि इराक ने 1990 की बात है, 1990 की, इराक ने कुवैत पर कब्जा कर लिया, इराक ने कुवैत पर कब्जा कर लिया, ठीक है। इराक कुवैत में गया और कुवैत पर जाकर के कब्जा कर लिया। अब स्वाभाविक था कि इराक ने जब कुवैत पर कब्जा किया तो जो कुवैत है वो खतरे में आ गया, ठीक है। तो लेकिन यहाँ पर कई देशों ने इराक को चेतावनी दी कि आप कुवैत को आज़ाद कर दो, उस पर हमला मत करो, ठीक है। लेकिन ये माना नहीं। जब ये नहीं माना तो आपको पता है कि यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र संघ, जिसको कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन कहा जाता है, एक ऐसी संस्था है कि जब किसी भी देशों के दो दश, दो देशों के मध्य कोई संघर्ष होता है तो उनको, उनके बीच शांति स्थापित करने का कार्य करता है, ठीक है। तो संयुक्त राष्ट्र संघ जो मुखिया है पूरे एक प्रकार से विश्व का, उसने इराक को कहा कि अगर आप इस पर से अपना कब्जा नहीं हटाएंगे कुवैत पर से तो हम आप पर आक्रमण करेंगे, ठीक है। तो बस इतना कहा और संयुक्त राज्य अमेरिका, सॉरी, संयुक्त राष्ट्र संघ ने इराक पर आक्रमण कर दिया, ठीक है। इराक पर आक्रमण के लिए संयुक्त राष्ट्र संघ ने जिस सेना को भेजा था, जिस सेना को भेजा था और उस सेना ने ये, आप यकीन मानेंगे कि उसमें लगभग आप देखेंगे सत्तर प्रतिशत सैनिक, सत्तर प्रतिशत सैनिक संयुक्त राज्य अमेरिका के थे। ये दिखाता था कि कैसे यहाँ पर संयुक्त राज्य अमेरिका का वर्चस्व स्थापित हो रहा था, ठीक है। कुल मिला के आप इतना समझो कि जब संयुक्त राष्ट्र, जब संयुक्त राष्ट्र संघ ने इराक पर हमले के लिए जो सेना भेजी थी और इराक और संयुक्त राष्ट्र संघ की सेना के बीच जो लड़ाई हुई थी जिसमें सत्तर प्रतिशत केवल अमेरिकी थे, उस युद्ध को, उस युद्ध को प्रथम खाड़ी युद्ध कहा जाता है। ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म भी इसको कहा जाता है, ठीक है। प्रथम खाड़ी युद्ध को ऑपरेशन डेजर्ट स्टॉर्म यहाँ पर कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि यूरोपीय संघ के ऐसे कौन से दो सदस्य देश हैं जो सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं? Which two member countries of the European Union are permanent members of the Security Council. पहले से समझना है स्थायी सदस्य क्या हैं। संयुक्त राष्ट्र संघ में जो सदस्य हैं वो टोटल आपके यहाँ पर होते हैं पंद्रह, ठीक है, पंद्रह सदस्य देश होते हैं। यहाँ पर जो एक प्रकार से रेशियो रहता है वो टेन प्लस फाइव का रहता है। जो दस देश हो, होते हैं वो आपके अस्थायी सदस्य हैं, ठीक है, मतलब ये हर दो साल बाद चेंज हो जाते हैं, ठीक है। ये जो दस देश हैं वो हर दो साल बाद चेंज हो जाएंगे, लेकिन जो हमेशा के लिए पांच देश ऐसे हैं जिनको स्थायी सदस्य बनाया गया है, ठीक है। तो वही पूछ रहा है कि जो यूरोपियन संघ है, जो एक अलग संगठन है, उस यूरोपियन संघ में सुरक्षा परिषद यानी संयुक्त राष्ट्र संघ की जो सुरक्षा परिषद है, उस सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य कितने हैं, ठीक है। तो ऐसा प्रश्न पूछा है, तो उन यानी कि पांच सदस्यों में से बात कर रहा है, दस में से बात नहीं कर रहा है, और वो भी उन पांच सदस्यों की बात कर रहा है जो सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्य हैं, ठीक है। तो यूरोपीय संघ, अब पहली बात कि यूरोपीय संघ क्या है, तो यूरोपीय संघ क्या है कि जैसे अमेरिका, अमेरिका आपको पता है कि जैसे ही सोवियत संघ का विघटन हुआ नाइनटीन नाइनटी वन में, नोट करते जाओ, नाइनटीन नाइनटी वन में सोवियत संघ जो है वो समाप्त हो गया। मैंने कहता हूँ ना कि मतलब कोई भी अगर एक पक्ष समाप्त हो जाएगा तो लड़ाई अपने आप शांत हो जाएगी। स्वाभाविक है इन दोनों के बीच, अमेरिका सोवियत संघ के बीच लड़ाई चल रही थी कि हमारा वर्चस्व है, लेकिन अब जब सोवियत संघ ही नहीं रहा तो वर्चस्व अमेरिका का आ गया, ठीक है।
तो सोवियत संघ उन्नीस सौ इक्यानवे में हार गया और उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद से अमेरिका का वर्चस्व आया। लेकिन अमेरिका के वर्चस्व को दबाने के लिए आगे और भी कई यहाँ पर संगठन आए जिसने अमेरिका को चुनौती देना स्टार्ट किया। ध्यान देना है कि उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ समाप्त हो गया और अमेरिका के वर्चस्व को चुनौती देने के लिए आगे जो तीन चीज़ें आई या तीन संगठन आए, उसमें नंबर एक था यूरोपियन संघ, यूरोपियन संघ, ठीक है। दूसरा था आसियान, आसियान एक देशों का संगठन है, ठीक है, आसियान। और तीसरा है यहाँ पर चीन। चीन अकेले दम पे इसने चुनौती, आप कहते हैं ना कि चीन आज भारत में, मतलब पूरे विश्व में आप देख रहे हो कि अपना वर्चस्व स्थापित कर रहा है, ठीक है, इसी वजह से इंडस्ट्रीज़ के मामले में। लेकिन क्या हुआ कि चीन तब भी यहाँ पर अकेले चुनौती यहाँ पर दे रहा था। तो अब केवल अमेरिका ही वर्चस्व नहीं था, सोवियत संघ, यूरोपियन संघ का भी था, आसियान का भी था, चीन का भी था। यूरोपियन संघ और आसियान जो थे वो कहीं ना कहीं देशों के संगठन थे, जैसे नाटो था, ठीक है। तो उसी प्रकार यूरोपियन संघ में कई देश थे जो यूरोप के देश हुआ करते थे शामिल। आसियान में आप देखोगे यहाँ पर कई देश थे, ठीक है, और चीन अकेला था, ठीक है। लेकिन यहाँ पर ध्यान देना वही चीज़ कि आसियान की स्थापना कब हुई, सॉरी ये यूरोपियन संघ की स्थापना कब हुई थी, ठीक है। तो वही यूरोपियन संघ है और उसी यूरोपियन संघ के सदस्य देशों की बात हो रही है जो संयुक्त राष्ट्र संघ के भी सदस्य देश हैं, ठीक है। स्वाभाविक है कि यूरोपियन जो संघ है उसमें यूरोप के देश होंगे। अब यूरोप के देश में से पूछ रहा है ऐसे कौन से दो देश हैं जो संयुक्त राष्ट्र संघ की सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यों में हैं, ठीक है। तो उसमें ब्रिटेन और फ्रांस हैं। ये चीज़ आपको क्लियर हुई। अब यूरोपियन संघ की स्थापना कब हुई थी? 1992 में हुई थी, नोट कर लो। उन्नीस सौ बानवे में आपकी यूरोपियन संघ की स्थापना हुई थी, ये चीज़ आपको क्लियर हुई होगी। Britain and France, this is the most important question कि ब्रिटेन और फ्रांस ऐसी दो कंट्रीज हैं जो कि संयुक्त राष्ट्र संघ यानी कि यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन के सुरक्षा परिषद यानी सिक्योरिटी काउंसिल के भी स्थायी सदस्य की यहाँ पर मेंबर हैं, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं आगे। भारत ने किस सन में लुक ईस्ट की जो नीति है वो अपनाई? In which year Look East was adopted in India, ठीक है। इसका राइट आंसर है यहाँ पर 1991। इसका मतलब क्या है बच्चों, लुक ईस्ट का मतलब क्या होता है कि भारत इससे पहले क्या था कि अपने दृष्टिकोण के आधार पर चलता था, लेकिन अब भारत का एक आपको पता है कि 1991 में एक क्राइसिस हुआ था भारत में, ठीक है, मतलब इकोनॉमिक क्राइसिस 1991 में हुआ था। अब स्वाभाविक है कि जब कोई चीज़ आपकी प्लान काम नहीं करता है तो उसके लिए एक नया प्लान लाना पड़ता है। तो भारत ने एक योजना आई जो कि लुक ईस्ट पर आधारित थी, ठीक है, और लुक ईस्ट के आधार पर ही भारत आगे बढ़ सका, ठीक है। तो इस चीज़ को याद रखना है, लुक ईस्ट का जो है वो भारत ने 1991 में अपनाया।
एक प्रकार से 1991 के बाद की नई प्लानिंग थी, ठीक है। आगे है कि भारत और पाकिस्तान के बीच, बीच सिंधु नदी जल बंटवारे की मध्यस्थता किसने निभाई। अब ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ पर देख लो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आपको पता है कि भारत पाकिस्तान के बीच लड़ाई होती रहती है, ठीक है। भारत पाकिस्तान के संबंधों में यहाँ पर, अ, देखा जाए तो सिंधु नदी जल बंटवारे को लेकर भी विवाद हुआ है, ठीक है। मतलब कि जो सिंधु नदी का पानी है उसका हिस्सेदार भारत ज़्यादा लेगा या फिर पाकिस्तान उसकी हिस्सेदारी ज़्यादा लेगा, इसको लेकर के विवाद हुआ है। और जैसे आप देखते हो ना, कश्मीर का मुद्दा भी एक विवाद है, उसी प्रकार सिंधु जल नदी का भी विवाद है कि सिंधु नदी का पानी कौन लेगा। लेकिन स्वाभाविक है कि जब किसी दो के बीच लड़ाई होती है तो कोई एक बीच में काम आता है जो कि मीडिएटर, मीडिएटर का काम करता है, जो कि मध्यस्थता का निभाने का काम करता है, दोनों के बीच मामला को सुलटाने का काम करता है। उस मामले को सुलटाने के लिए विश्व बैंक ने भारत और पाकिस्तान के बीच जो विवाद था उसको समाप्त करने की कोशिश की, ठीक है। ये चीज़ आपकी क्लियर हुई, बहुत ही साधारण था कि वर्ल्ड बैंक ने भारत पाकिस्तान के बीच सिंधु नदी जल बंटवारा था उसके बीच मध्यस्थता निभाई। बढ़ते हैं आगे, दक्षेस की स्थापना कब हुई? This is the very important. दक्षिण एशियाई सहयोग संगठन, दक्षिण एशियाई सहयोग संगठन की स्थापना कब हुई? ये आप देखोगे कि आपने सुना होगा एशिया, एशिया के जितने भी दक्षिण के इलाके हैं, ठीक है, जो दक्षिणी एशिया है, जो, जो आपका यहाँ पर, अ, सदर्न एशिया है, सदर्न एशिया के जितनी भी कंट्रीज हैं उन्होंने मिलाकर एक संगठन बनाया ताकि, आ, कहते नहीं कि अब अगर मान लो कि आप, आप अकेले हो, ठीक है, आपके पास कुछ मतलब खाने पीने को नहीं है, तो आप अपने किसी पड़ोसी मतलब दो तीन पड़ोसी को मिलाकर एक संगठन बनाते हो कि अगर मान लो कि तुम्हारे वहाँ नमक ख़त्म हुआ तो हम तुमको दे देंगे, ठीक है, कोई चीज़ की कमी हमारे वहाँ है, प्रोडक्शन ज़्यादा है तो वो चीज़ हमसे ले लेना और तुम अपनी प्रोडक्शन ज़्यादा वाली चीज़ अगर हमें आवश्यकता है तो दे देना। ऐसे कोऑपरेट करके चीज़ें होती हैं। तो साउथ यानी सदर्न एशिया के जितनी भी कंट्रीज़ थी उन्होंने मिलकर के एक ऑर्गेनाइजेशन क्रिएट किया और उस ऑर्गेनाइजेशन का उद्देश्य था कि इकोनॉमिक इंडिपेंडेंट ना बना जाए, मतलब कि एक दूसरे की सहायता करके आगे बढ़े, ठीक है। तो ये था दक्षिण सहयोग संगठन जिसको कि कहते हैं सार्क। इसकी स्थापना कब हुई थी, ठीक है, इसमें आप देखोगे दक्षिण सहयोग संगठन में आपका यहाँ पर इंडिया भी शामिल है, ठीक है। तो इसकी स्थापना हुई थी 1985 में, ये इंपॉर्टेंट है, ये याद रखना। When was SAARC established. आगे बढ़ते हैं, आगे है कि मानवाधिकार परिषद की स्थापना कब हुई। ये तो आपका एक ऐसे ही साधारण सा क्वेश्चन है कि मानवाधिकार परिषद की कब स्थापना हुई, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है हालांकि कि हमने डेट्स पे आपके क्वेश्चन भी कराए हैं। मानवाधिकार परिषद की स्थापना कब हुई, सॉरी मानवाधिकार परिषद, मानवाधिकार दिवस नहीं, परिषद की स्थापना, ठीक है, डेट्स पे नहीं है कि स्थापना कब हुई। मानवाधिकार परिषद एक ऐसा परिषद है जो मानव के अधिकारों की बात करता है, ये संयुक्त राष्ट्र संघ से जुड़ा हुआ है, ठीक है। तो when was the human rights council established, इसकी स्थापना आती हैं बहुत सारी, संयुक्त राष्ट्र संघ से जुड़े हुए जितने भी संगठन हैं उनकी स्थापना और उनका मुख्यालय कहाँ है, ऐसे क्वेश्चन आते हैं। इसका राइट आंसर होगा 2006 में, ठीक है। तो इतना ध्यान रखना, when was the human right council establish, the right answer is 2006, ठीक है। मानवाधिकार परिषद की स्थापना 2006 में की गई थी।
बढ़ते हैं आगे, देखते हैं कि क्योटो प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर कब हुए। बच्चों क्योटो प्रोटोकॉल क्या है कि पर्यावरण को संरक्षित करने के लिए, जब क्या होता है कोई भी हम किसी भी प्रकार का अगर प्लान लाते हैं, मान लो कि आज पर्यावरण चल रहा है, ठीक है, पर्यावरण में आप देख रहे हैं कि मतलब बहुत प्रदूषण है, तो इसको लेकर के बैठकें हो रही हैं आए दिन, ठीक है, कि प्रदूषण को कैसे रोका जाए। तो उसी बैठक का एक नाम था जिसको कि कहते हैं क्योटो प्रोटोकॉल, ठीक है, पर्यावरण से संबंधित है कि पर्यावरण को अपने एक अच्छे स्तर पर लाने के लिए एक बैठक हुई थी जिसको कहते हैं क्योटो प्रोटोकॉल। मतलब कि हर देश यहाँ पर पालन करेगा, ठीक है, हर देश अपने हिसाब से विकास करेगा, लेकिन विकास के अगर आप डेवलपमेंट कर रहे हो, आप इंफ्रास्ट्रक्चर लगा रहे हो, अगर आप इंडस्ट्रीज़ लगा रहे हो, इसका मतलब ये नहीं कि आप पेड़ पौधों को काट के इंडस्ट्रीज़ लगा रहे हो, आपको पर्यावरण को भी ध्यान रखना है, ठीक है। तो उसने कहा कि एक सीट है उस पर आकर सब लोग हस्ताक्षर करो, कहते नहीं कि आप भी सहमति दो भैया कि आप इस संगठन के लिए कार्य करोगे कि नहीं करोगे, ठीक है। एक प्रकार की बैठक थी, बैठक में सभी लोग सहमत हुए कि हाँ हम पर्यावरण की रक्षा करेंगे। उस पर्यावरण से संबंधित ये है क्योटो प्रोटोकॉल। तो वही पूछ रहा है कि इस क्योटो प्रोटोकॉल पर साइन कब हुए, ये पर्यावरण से संबंधित है, इस पर डिटेल से चर्चा कर लेना और, ठीक है, 1997 में, ठीक है, तो उन्नीस सौ सत्तानवे में इसकी स्थापना हुई थी। अब बढ़ते हैं आगे कि मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है, जिसको लेकर के हम बहुत कंफ्यूज थे। पहले पहले क्वेश्चन आया कि मानवाधिकार परिषद की स्थापना कब की गई, तो वो तो परिषद था, वो तो काउंसिल थी, लेकिन यहाँ पर पूछ रहा है कि मानव अधिकार दिवस, ये क्वेश्चन बेस्ड है आपका एमसी, मतलब जो डेट्स वाले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होते हैं उस पर आधारित है कि मानवाधिकार परिषद की स्थापना कब की गई, when is human rights day celebrated. इसका राइट आंसर है 10 दिसंबर, 10 दिसंबर is, is, is the right answer, ठीक है। अगला है कि आज़ादी के समय भारत में देशी रियासतों की संख्या कितनी थी, ठीक है, what was the number of princely states India at the time of independence, इसकी, इसका राइट आंसर है 565। अब ये प्रिंसली स्टेट क्या से, जब भारत आज़ाद हुआ, आपको पता है कि भारत अंग्रेजों से आज़ाद हुआ था, तो आज़ादी के समय भारत में दो तरह के राज्य थे, ठीक है, एक था जहाँ पर ब्रिटिशर्स का यहाँ पर राज चलता था और दूसरे थे जहाँ पर भारत के राजा लोग शासन करते थे, ठीक है। मतलब भारत भी दो भागों में था उस समय, एक जहाँ पर ब्रिटिशर्स का सीधा शासन हुआ करता था और दूसरा था जहाँ पर शासक राजा लोग करते थे। कहते नहीं राजाओं को सुना होगा, भारत में राजा हुआ करते थे, ठीक है। तो ब्रिटिशर्स ने तो अपना दावा छोड़ दिया था, देश जब आज़ाद हुआ तो ब्रिटिशर्स ने कहा हम देश छोड़ के जा रहे हैं, लेकिन इन राजाओं का क्या, इन राजाओं का क्या, इनको कौन देश से अलग करेगा, ठीक है। तो वो जो राजाओं की संख्या थी, राजाओं के जो जितने भी स्टेट्स थे, राज्य थे, वो कितने थे, ठीक है, तो उनकी बात कर रहा है। तो भारत आज़ादी के समय दो भागों में था, एक प्रिंसली स्टेट्स थे, एक ब्रिटिश के स्टेट्स थे। तो ब्रिटिश ने तो खुद ही कह दिया था कि हम देश छोड़ के जा रहे हैं तो हमारे स्टेट तो तुम्हारे अंदर में आ गए हैं, लेकिन इन राजाओं का क्या होगा जो कि अभी भी अपना कब्जा जमाए हुए हैं स्टेट पे, ठीक है। तो वही कह रहा है कि ऐसे कितने प्रिंसली स्टेट थे देश की आज़ादी के समय, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पाँच सौ पैंसठ, पाँच सौ पैंसठ इसका राइट आंसर है कि पाँच सौ पैंसठ यहाँ पर प्रिंसली स्टेट्स थे, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं कि भारत और चीन के मध्य पंचशील समझौता कब हुआ। आप देखते हैं कि भारत चीन के मध्य यहाँ पर आए दिन यहाँ पर लड़ाई हुआ करती है, ठीक है। When was the Panchsheel agreement between India China. Bharat के पंचशील समझौते में दो तीन बातें यहाँ पर आपकी ली गई, ठीक है, काफ़ी मुद्दे थे। आपका अक्साई चीन का मुद्दा था, ठीक है, तिब्बत का मेन मुद्दा था, ठीक है, कि तिब्बत का इलाका किसका है, ठीक है, मतलब ये समस्याएं आपकी आती हैं चीन से जुड़ी हुई। आप देखते होंगे कि अक्साई चीन को लेकर है, अरुणाचल प्रदेश को लेकर यहाँ पर हमला हुआ करता है, चीन भारत के बीच लड़ाई हुआ करती है, ठीक है। तिब्बत एक मुद्दा है, अरुणाचल प्रदेश जैसे भारत पाकिस्तान के बीच कश्मीर का मुद्दा है, भारत पाकिस्तान के बीच सिंधु नदी का मुद्दा है, भारत पाकिस्तान के बीच और भी सीमाओं का मुद्दा है, ठीक है। इसी प्रकार तिब्बत का मुद्दा है चीन के साथ, वैसे ही अरुणाचल प्रदेश की सीमा का मुद्दा है, ठीक है। ठीक इसी प्रकार आप बढ़ेंगे तो अक्साई चीन का मुद्दा है। ऐसे तीन मुद्दे यहाँ पर महत्वपूर्ण हैं, तो उनको लेकर के कोई समझौता हुआ। स्वाभाविक जब किसी से लड़ाई होती है तो आप आगे चल करके शांति बनाए रखने के लिए कोई ना कोई समझौता करते हैं, ठीक है। उस समझौते को कहा जाता है पंचशील समझौता। इस पंचशील समझौता में पांच चीजों पर एग्रीमेंट हुआ था और जिन पांच चीजों पर एग्रीमेंट हुआ था वो चीजें इन्हीं विवादों से जुड़ी हुई हुई थी कि तिब्बत पर किसका अधिकार होगा, क्या तिब्बत पर भारत का अधिकार है, कितना भारत का होगा, कितना नहीं होगा, दलाई लामा मतलब जो अभी दुविधा में पड़े हैं उनका क्या होगा, अक्साई चीन क्षेत्र का क्या होगा, अरुणाचल प्रदेश चीन का क्या होगा। मेन मुद्दा यहाँ पर पंचशील समझौते का आप तिब्बत से कह सकते हैं, ठीक है। तो इसे कहते हैं पंचशील समझौता जो भारत और चाइना के बीच हुआ था। प्रश्न आ सकता है कि भारत चाइना के बीच कौन सा समझौता हुआ था, पंचशील हुआ था, लेकिन उससे महत्वपूर्ण है कि कब हुआ था। इसका राइट आंसर है उन्नीस सौ चौवन में यहाँ पर पंचशील समझौता हुआ था, ठीक है। बस आज के लिए फिलहाल हम इतना ही रखेंगे क्योंकि वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, फिर अपलोड करने में भी दिक्कत आएगी, इसके आगे के क्वेश्चन हम आगे देख लेंगे। तो फिलहाल आज के लिए हमारे साथ जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। बताना कमेंट करके कि वीडियो कैसी लगी।